हेलो एवरीवन, मेरा नाम गौरव शर्मा है और मैं अपने भतीजे के लिए फ़ंड रेज़ कर रहा हूँ। इस फ़ोटो में आप जो प्यारा बच्चा देख रहे हैं, ये मेरा भतीजा है, जिसका नाम Bhudev शर्मा है। Bhudev शर्मा अभी मात्र नौ महीने का है और ये एक बहुत ही गंभीर बीमारी से जूझ रहा है। इस बीमारी का नाम स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी है, जिसको एस एम ए टाइप वन से जाना जाता है। एस एम ए टाइप वन की जो बीमारी है, ये इतनी गंभीर होती है कि इसमें बच्चे दो साल से पहले ही एक्सपायर हो जाते हैं। इस बीमारी का इलाज एक इंजेक्शन है जिसका नाम जोलगेंसमा है। जोलगेंसमा इंजेक्शन इंडिया में नहीं है और ये अमेरिका से मंगाया जाता है। लेकिन इस इंजेक्शन की जो कीमत है वो इतनी ज़्यादा है कि इसको मैं और मेरा परिवार अफोर्ड नहीं कर सकता है, क्योंकि इसकी कीमत साढ़े सत्रह करोड़ रुपए है। मुझे आप सभी लोगों की हेल्प की ज़रूरत है। प्लीज़ मेरे लिए इस बच्चे के लिए आगे आइए और इस बच्चे के लिए ज़्यादा से ज़्यादा डोनेट कीजिए। इस बच्चे का इलाज एम्स दिल्ली में चल रहा है और इसको एक इंजेक्शन दिया जाना है। उस इंजेक्शन से बच्चे को जीन थेरेपी मिलती है और बच्चा सर्वाइव कर जाता है। मैं आपके साथ क्यूआर कोड और bank detail आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, जो इस बच्चे के लिए डोनेशन के लिए रेज़ की गई है। आप प्लीज़ जितना आपका सामर्थ्य है, दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये, हज़ार रुपये, जितना भी आप डोनेट करना चाहें, इस क्यूआर कोड या फिर इस bank detail में आप डिस शेयर कर सकते हैं, आप इसको डोनेट कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये गवर्नमेंट तक पहुँचे और किसी सेलिब्रिटी तक पहुँच जाए। आप किसी भी जानकारी के लिए मेरे number nine seven six zero double five eight three seven four पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको हर तरह का प्रूफ देने के लिए तैयार हूँ। मेरे पास एम्स दिल्ली की सारी रिपोर्ट्स हैं, मैं आपके साथ शेयर करने के लिए तैयार हूँ। इससे पहले मैंने एक और वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने पूरी अपनी डिटेल दी थी, इस बच्चे की डिटेल दी थी, बच्चे के सारे रिपोर्ट्स मैंने वहाँ पे शेयर किए हुए हैं। साथ ही साथ मैं आपको कोई भी प्रूफ देने के लिए तैयार हूँ। डोनेशन का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। प्लीज़ आप आगे आइए, इस बच्चे को बचाने में मेरी मदद कीजिए और इस बच्चे को नया जीवन प्रदान करने में मेरी मदद कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का दान और आप लोगों का आशीर्वाद इस बच्चे की जान ज़रूर बचाएगा, ऐसी मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ। धन्यवाद।